पहले दे कश्मीर फाइल साई, फिर आई दे केरला स्टोरी और अब आने को तयार बैटी है बहत्तर हुरे नमस्ते हैं दोस्तान, जे हाँ बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप आज तो ये बताना बहुत आवश्यक हो जाता है कलदेर शाम दो बार के राश्ट्रिय पुरसकार विजेता और मशूर निर्देशक संजय पुरन सिंग की फिल्म बहत्तर हुरे का ट्रेलर डिजिटल प्लैटफॉर्म पर आचुका है दोस्तों अब यह बात भला बताने की तो नहीं ही है कि जब से आई है ट्रेलर की शुरुवात हुई है एक मौलवी के भाशन से देख लीजे जो संभवता मदर्से से दे रहा है अपने भाशन में मौलारा साहब कहते हैं कि आप ज़ाद के नाम पर लोगों का प्ल करेंगे आपकी बहतर हुरे नसीब होंगी और फिर दिखाया जाता है कि मुंबई टेरर आटक जिसकी योजना बनाते दो आतंकवादियों की आपसी बाची दिखाई जाती है वह कई जिंद्गियों को तबह करते हैं इसके बाद में आतंकवादी माग जाते हैं उनका रह तकते हैं इंतजार करते हैं लेकिन उन्हें कोई हूर लेने नहीं आती फिल्म का ट्रेलर आने से पहले ही इसे लेकर पहले जो महौल बनाया गया था उसका खौफ सेंसर बोर्ट पर साफ दिख रहा है नहीं तो जिस फिल्म ने आई आई एफटी के भारतिये पैनोरमा सेक्शन में अवार्ड जीते हों उसे सेंसर साटिफिकेट ना देने का कोई ठोस नजर नहीं आता ठोस वजह नहीं आता अब यह बस कह देना कि फलाद चीज आपत्ती जनक है या फलाद भावना को ठेश पहुचाने वाली है काफी नहीं है ना आपको तो मेकर्स को ये बताना पड़ेगा ना कि क्यूं आपत्ति जनक है और क्यूं सेंसर सर्टिफिकेट के लायक नहीं है साथ जुलाई को रिलीज होने वाली ये फिल्म इंग्लिश सहित डस अन्ने भाशाओं में भी आएगी जिनके नाम तमिल, तेलगू, मल्यानम, कनर, बंगाली, भोजपुरी, कश्मीरी, मराठी और असम्या भी है जिस बात पर आपत्ति जताते हुए सेंसर बोर्ड इसे हरी जंडी दिखाने से इनकार कर रही है वो कोई ऐसी बात तो नहीं जो परदे के पीछे की जा रही हो की वो बारचीत तसली से सुन रखी है जिसने आरजू साजद रशीदी से कहती है कि हमारे यहां जो जन्नत का नक्षा खीचा गया है रहा कि वहाँ पर शुप मिलेंगी 72 हुरे मिलेंगी वो भी तो हमें अईशी का अड़ा लगेगा या नहीं मर्दों को 72 हुरे मिलेंगी ऐसी होंगी वैसी होंगी कपडों में भी बौडी नजर आएगी वहां शुप पीने का कहा जाएगा और तो और औरतों के लिए भी कुछ है या सिर्फ बहतर हुरों का जिक्र है इस पर साजिद रशिदी ने कहा कुरान में श़राब की मना ही है लेकिन जन्नत में शराब तहूर कहा गया है यानि पाक पानी अगर जन्नत में खुदा इसे दे रहा है तो इस पर एतराज नहीं होना चाहिए पत्रकार ने पूछा कि मानों मैं इसलाम के सारे नियम मानती हूँ तो मुझे जन्नत में जाकर क्या मिलेगा इसके जबाब में मौलाना ने कहा आप जन्नत में उन बहत्तर हुरों की सरदार होंगी आप के जीवन में जो शोहर है वही जन्नत में भी होंगी मौलाना के इस बात पर यूँ चुटकी लेते हुए आजमी ने क्या कहा था आजमी उन्हें कहा मर्दों के लिए भत्तर हुरें और महिलाओं के लिए वही वाला शोहर तोबा तोबा ये तो बड़ी गलत बात है क्या औरतों का दिल नहीं है उन्हें भी कोई चॉइस दीजिए क्या बात है क्या कन्वर्सेशन है मालो शोहर नापसंद हो किसी तरह उससे गुजारा कर लिया हो तो वहां जाकर वो फिर गले पड़ जाएगा ये तो अजीब सी बात है ना और आप भत्तर हुरे लेकर घुमेंगे हमारे यहां मौलवी भी कहानिया बताते हैं बहुत हसीन होंगी ऐसी होंगी वैसी होंगी इस पर मौलाना ने कहा ये सवाल मुझसे नहीं बनता ये आप खुदा से पूछिए जिन्होंने जन्नत में मुसल्मान के लिए ये चीजे रखी है ये सवाल खुदा से बनता है ये सवाल मुझसे नहीं बनता ये सवाल आप अल्ला से कीजे जिसने जन्नत में मुसल्मान के लिए चीजे रखी है ये सवाल अल्ला से बनता है ये सवाल अल्ला मैं तो दीन का खालिख नहीं हूँ जो जन्नत की हूरों की खुबसूरती के बारे में बताते हुए ना जाने क्या क्या बताते है तो अपने नूर की तजली डालता है और पूरी 130 फट की लड़की निकल के बाहर आ जाती है वो जन्नत की लड़की सूरज को उंगली दिखा दे सिरफ फिंगर टिप दिखा दे तो सूरज नजर नहीं आए 1990 के दशट में एक पाकिस्तानी पत्रकार हुई जिनका नाम है नसरा हसन जिन से उगरवादियों फिलस्तीन के कैम्प में रहने वाले 200 संभावित बंबर्स और उनके लोगों से बात की है दोस्तों अधिकांश आपको बता दू अधिकांश बिखुरों ने धमाकों के दूसरी तरफ जन्नत है जैसे त्योरी को सच मान रखा था ना जाने कितनी फिल्मे आई शहादत की चाहा रखने वाले युवाओं को बताया जाता है कि शहीद होने पर जो कुण बहेगा उसकी पहली बूंद उनके पाप धो देगी वो जन्नत जाने के लिए अपने करीबी और प्रिये लोगों में से 72 का चैन कर सकेंगे वहाँ उनका स्वागत बहतर हुरें करेंगी जो खुबसूरत अरजन लड़कियां होंगी माफी चाहूंगी यही सत्ते हिसले बताना पड़ रहा है मरने से पहले खुद को बम से उड़ाने वाले तमाम आतंकियों ने लिखित बयान में ये भी कहा है कि ये दर्द रहित है और जन्नत तक जाने का छोटा रास्ता यानि शौटकट है योरोप का एक शहर है दोस्तो बाली जो टूर ट्रेवलिंग के लिए दुनिया भर में मशूर है वहाँ अमरोजी नाम के एक आतंकी ने एक नाइट क्लब में बंबारी की थी जब उसे मौत की सजा सुनाई जा रही थी तो सुनवाई में उसने खुद को शहीत बताया पैसे के लिए जितने लोग आतंकी बने हैं उनसे अधिक संख्या उनकी है जो मौत के बाद एक कालपनिक दुनिया की फंतासी में आतंकी बनते कई बार ये भी देखा गया कि आतंकी पढ़े लिखे अच्छे खासे खाते पीते परिवार से होते हैं और सिर्फ जन्नत और जन्नत की हुरों की चाह में वो आतंकी बनते हैं आतंकवाद से लड़ने की बात पर कंधा से कंधा मिला कर चलने की बात करने वाले लोग आतंकवाद की कलई खुलते नहीं देखना चाहते मानते ही नहीं इस बात को अब ये वक्त है भारत सरकार के तै करने का कि आप सच में आतंकवाल से जुड़ी हर जड़ को पाट डालना चाहते हैं या बस पत्तों की छटाई से ही खुश है अगर इराधा इसे खत्म करने का है तो ऐसी अवेरनेस फिल्मों की समाज को बहुत आवश्यक है तो ऐसे फिल्मों को आवश्य आने दे और सेंसर बोर्ड तक इस बात को पहुँचाया जाए कि ऐसे फिल्म समाज में सिर्फ और सिर्फ जागरुकता फिलाती है ना कि सिर्फ सनातनियों के लिए हिंदूों के लिए मैं उन शांती दूतों के लिए एक अलग समुदाए एक अलग पंत मुसलिम समाज के कई ऐसे युवा युवक हैं जो की अपने माता पिता से जूट बोलकर सिर्फ इन हुरों के एक शौक में जन्नत मिलेगा इस तरह की एक जूटी कहानियों के लालच में फस जाते हैं और बेचारे माँ बाप तडपते रहते हैं तो मैं उनके लिए भी कहूंगी कि फिल्म अवर्ष रिलीज होने दे जिससे की समाज में जागरुकता आएगी हर पंत में हर समाज में हर तपके में और हिंदू सनातन धर्म तो जागरुक होगी हुई होगी जैहिंद वंदे मात्रम और हाँ जाते जाते आज जो तहवार है उसके लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत बधाई देना चाहूंगी और मैं आशा करती हूँ कि बेचारे किसी मासूम की हत्या किये बिना कोई बली चड़ाए बिना आप भी ये तहवार पीसफुली मनाएंगे जैसे कि हम कम पटा के फोड कर दीपावली मनाते हैं और कम पानी की बरवादी करके होली का तहवार मनाते हैं तो जैसा उपदेश आप हमें देते हैं आशा करूँगी कि आप लोग भी हर पंत, हर समाज, हर तपका ऐसे उपदेश को खुद एकसेप्ट करेता जैहिंद, बंदे मातरम, हैस्टाग, सेव अनिमल्स